प्राणों से प्यारे विध्यार्चियों शाथियों आज हम चर्चा करेंगे राष्ट्रिये शक्ति के तत्तव लेक्चर नमबर 38 पार्ट नमबर 2 जैसा है कि मैंने पिछले लेक्चर में आपको राष्ट्री सक्ति की दो तत्तव समझाए थे क्या-क्या भूगोल और प्रागरतिक साधन फिर मैंने कहा था कि राष्ट्री सक्ति की जो मुख्य तत्तव होते हैं बेटावू 11 होते हैं जिसमें से दो तत्तो मैंने पिछले लेक्चर में समझा दिये मतलब लेक्चर नमर 38 पार्ट नमर 1 में मैंने भूगोल और प्रियाकरतिक शाधन ये दो राश्टी सक्ती के तत्तो अच्छे समझाएं बच गए 9 तत्तो आज हम राश्टी सक्ती के इन 9 तत्तो की चर्चा ठीक को राश्टी सक्ती के इन 10 तत्तो अच्छे समझ पर चाहीं ऐसरह करें, हमने पिछले लेक्चर में अकर्ट नमर 38 पार्ट में वह बात आपको समझा दिये अब हम आज राष्टी सक्ति का ये तीसरा तत्त शुरू करें और तीसरे से लेकर कि 11 तक समझाएंगे बेटा राश्टी सक्ति का जो तीसरा तत्त हो जन संख्य है यास बेटा किसी भी देश की राश्टी सक्ति का आपको अध्यान करना हो कि वह राश्टर राज्य सक्ति सालिय है या नहीं तो इसके लिए आपको वहां की जो जन संख्य है इसका भी अध्यान करना होगा किस रूप में अध्यान करना होगा द्यान दीजिएगा यहाँ पर इसके लिए भी मैंने बिन्दू बनाए हैं पहले तो आप नोट करेंगे जनसंख्या बेटा जनसंख्या में सबसे पहले हम A अरधात A, B, C और D, A और E यहाँ पर मैंने विरधी कर रही है या राष्ट्य सक्ति में पतन का कारण बन रही है जनसंख्या राष्ट्य सक्ति में विरधी भी कर सकती है और राष्ट्य सक्ति का पतन का कारण भी हो सकती है क्यों हो सकती है समझे ए मानुए सक्ति राष्ट्य सक्ति के स्रोत के रूप में बेटा ध्यान विकास मनिश्यों की बिना पूरा नहीं हो सकता अर्थात मान लीजिएगा किसी देश के अंतरगत जो मानव तत्त है उसमें वैग्यानिक ताका भाव है इसे के साथ में वहां ये दी ओध्योगी किरन चाहते हैं तो निश्चित रूप में ओध्योगी किरन के छेतर में जो वि एग्यानिक विकास करना है और दयोग्री को करना है तो इसके लिये सब्सक्तिता-धोगी ही होगी मानव और सक्थी तत्मानिक शेतर जैसा के विद्वान ने Parl से बड़ी स्सेर, के असेुए tässä Olipadita निश्चित रूप में एक तो ऐसा देश है जिसके पास सैनेकुई की संख्या बहुत कम है और एक ऐसा राश्टराज है जिसके पास सैनेकुई की संख्या बहुत ज़्यादा है तो निश्चित रूप में जिसके पास सैनेकुई की संख्या ज़्यादा होती है वो शक्ति-शाली होता है फोर एक्जामपल आज के दोर में हम देख सकते हैं अभी रूस और यूक्रेन में यू दिछड़ा हुआ है तो किसके पास सैनिक सकती जादा है मतलब मानव के रूप में हम देखें तो निश्चित रूप में रूस के पास यूक्रेन से जादा शेना है तो निश्चित रूप में यूक्रेन के उपर रूस भारी पड़ रहा है तो ध्यान दे भी है मानव सकते तता शैनिक शक्ति अर्था तो वास्तवीक रूप में ये जनसंख्या का तत्तवी है कि किसी देश के अंतरगत शैनिक शक्ति कितनी है ठीक है रेटा तो यहां नोट करेंगे वाल्टेर कह रह सकती साली होगा रेक ऐसा राष्ट राज्य जिसके पास मिल्टरी पावर है ही नहीं सेना ही नहीं इतना ताकतवर नहीं हो सकता शी बड़ी जनसंख्या कमजोरी का भी शरोत होती है बेटा ध्यान लीजेगा वास्तिवी गरूप में देखा जाती है कुछ जरूरी नहीं कि किसी देश के पास बहुत बड़ी जनसंख्या है तो वो सकती साली होगा नहीं नहीं कभी कभी बहुत जादा संख्या जनसंख्या ज उनके उदर की पूर्ती नहीं की जा रही है उनके लिए मकानों की पूरती नहीं की जा रहे है तो डैफिनेट लिए वहाँ पर जो है कारण भी हो सकती है उसकी दुरबलता का कारण भी हो सकती है जैसा कि विद्वान कह रहे हैं हैक्सले कहते हैं कि जनसंख्या आधिक्या से ऐस रख्षया तथा असांति फैलती है बैटा किसनी को यह बात कि मतलब जनसंख्या की अधिक्ता जनसंख्या आधिक्ता से एस रख्षया तथा असांति फैलती है तो निश्यत रूप में यह बहुत जयादा जनसंख्या है तो राश्टर राजी के लिए कमज़ुरू का कारण भी हो सकती है जैसे हम अगर इस छेत्र में भारत का उधारन द यहाँ पर आपको वास्तमीद जनसंख्या का विसलेशन करना है तो मानौ सक्ति का मुल्यांकन शंख्या आत्मक तता गुना आत्मक दोनौ तरह से किया जाना चाहिए ठीक है आप संख्या के आधार पर देखे कि जिस राष्ट राज्य की जन संख्या बहुत ज्यादा होगी तो निश्चित रूप में शक्ति सालीव होगा लेकिन वह जो जनता है वह जो मानव है वह आलसी प्रिवर्ति की या कर्मठ है या वह बहुत ज्य जाएगी बेटा आभिशाप इसलिए यहाँ पर मानव सक्ति का मुल्यांकन करना है तो संख्यात्मक और गुनात्मक दोनु तरह से उसका मुल्यांकन किया जाना चाहिए मानव सक्ति का उप्योग करने की योग्यता भी राष्ट्य सक्ति का एक तत्तव है वास्ताव में मानव सक्ति का उप्योग करने की योग्यता भी राष्ट्य सक्ति का एक तत्तव है ठीक है किसी राष्ट्य राज्ये के पास में बहुत ज्यादा जनसंक्या है लेकिन उस ज जन संख्या के अंतरगत निपुनता, योग्यता, कुसलता है भी नहीं, अगर वह जन संख्या वो लोग योग्य नहीं है, कुसल नहीं है, निपुन नहीं है, तो फिर ऐसी स्थति में हम कह सकते हैं कि उस राष्टर राज्ये की राष्ट्य सक्ति नहीं बढ़ सकती है, वह दे बल्कि वहाँ देखना यह होगा कि वहाँ की जनसंक्या है वहाँ योग निपुन कुसल है या नहीं इसके आधार पर उसका विशलेशन किया जा सकता है किसने की यह बात पामरेम पर किंशने मैंने यहीं से इसको शुरू कर दिया आज की युग में उसके बाद में खाले छोट दिया जो इक मैंने आपको बता है उसको नोट कर सकते हैं अब इसका चोथा तत्तव है आर्थिक विकास तथा ओध्योगिक छंता बेटा द्यान दीजिगार किसी भी देश की राष्ट्रिय सत्य का आपको विशलेशन करना है तो इसके लिए आपको यह जो चोथा तत्तव है इसको भी अच्छे से अध्यान करना पड़ेगा क्या आर्थिक विकास तता ओध्योगिक छंता बेटा वास्तिक रूप में किसी देश के अंतरगत आर्थिक विकास की गती तीवर है क्या तीवर है या धीमी गती से विकास हो रहा है आगर मानने जगा आज किस ततिम हम देखें तो वास्तम में भारत की जो अर्थ्वे वस् स्थान पर आ चुकी है हमारे यहां पर जब कि हम कहेंगे कोरोना काल में जातार राष्ट्र राज्जियों के अर्थवस्ता कमजोर पड़ गी थी लेगन हमने वास्तिव की रूप में डटकर के मुकाबला किया और हमारी अर्थवस्ता भी भी मजबूत बनी हुई है तो निश अगर माले जगा किसी भी राष्ट्र राज्जय का मिश्रेशन कर रहे हैं और वहां की जनता बहुत ज़्यादा गरीब है तो निश्य तुरूप में गरीबी हमेंसा सक्ति को शिमित करती है मतलब अगर वहां की जनता गरीब है कोई राष्ट्र राज्जय आर्थिक द्रस् राष्टी से सक्तिसाली होना बड़ा मुश्किल होता है। और इसे के साथ में उसके पास बहुत जादा शैनिक शक्ति है तो निश्कित रुप्यों सक्तिसाली होगा। राष्टी सक्ति का द्यान करना चाहते हैं विसलेशन करना चाहते हैं उसे समझना चाहते हैं तो आपको ये भी देखना होगा क्या कि वहाँ पर तकनिक का क्या इस तर है। तो नौट करें 5 tuh है तकनीक, अब तकनीक को संधाने के लिए भी हमने यह द्यार कीं, अर्थात कि जो टैकनीक है वह है बहुत ज्यादा विख्षित है तो निष्चित रूप में वहाँ पर आर्थिक विकास भी होगा और उर्देग्य कोई कास भी होगा, इसलिए आर्थिक औ और उद्युक विकास की कुंजी कहए बेटा तकनीक है यस बी परमानू टकनीक तथा राष्ट्य सक्ति अगर मालनी जगा किसी राष्ट्राज्जे के पास में परमानू टकनीक है तो निश्यत रूप में वहां की जो राष्ट्य सक्ती है वो धीरे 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 घृरद्धी क स्थर्पर वहां की जो राष्ट्य सक्ति है निश्यत रूप में हम कहेंगे दुर्बल नहीं हो सकती बल्कि वह राश्ट्र राज्यत ताकत वर होगा तो नोट करें पर्माणु टकनी तृतर राष्ट्य सक्ति मतलब अगर पर्माणु तकनीक मश्पूत है तो निश्चित रूप में वह देश सक्पिशाली होगा C है तकनीक स्वविकास की कुझी की रूप में अर्थात वास्तिक रूप में किसी देश के पास इती टेकनीक है तो टेकनीक उस देश के स्वविकास की कुझी है मतलब निशित रूपन उस देश का स्वयत ही विकास होगा, आपने आप ही विकास होगा, क्योंकि टेक्निक किसी भी देश के विकास की कुंजी है, इसलिए इसको कहा है तक्निक स्वय विकास की कुंजी के रूप में, ठीक है बेटा, कुंजी मिल से एक प्रकार्श हम कह सकते ह क्या है चाबी है पुंजी है और विकास विकास एक प्रकार से क्या हो गया ताला हो गया लोग हो गया तो वास्तिविक रूप में विकास रूपी ताले को खोलने की जो चाबी है पुंजी है वो तक्निक है यास दी है तक्निकी सहायता राष्ट्री सक्ति के साधन के रूप मे यास बेटा अब वास्तिविक रूप में अगर राष्ट्री सक्ति के साधन की बात की जाए तो तक्निकी सहाथा राष्ट्री सक्ति के साधन की रूप में भी होते हैं क्यों होती हैं क्योंकि वास्तिविक रूप में किसी भी राष्ट्राज्य के पास में दी तक्निकी है अब निश्चित रुप में उस राष्ट傑 सक्ति य का द्रूप में इसे देशनी के भी मैं इन चार बिन्म कि आद्हार पर आप अध्यन कर सकते हैं यह कैस्ता नोट करें है शाय निक तैयारी सैनिक तैयारी को भी हम यहां पर जो है दो निश्यत रूपर इसकी सैनिक शक्ती आपको देखनी होगी अगर किसी देश के पास भी बहुत ज़ादा बहुत अच्छी शम शमतवान military power है तो निश्यत रूप में वहां की जो राष्टी सक्ती होगी हो मजबूत होगी ठीक है बेटा भी है सैनिक तैयारी के तीन तत्तों आता वास्तिक रूप में जब सैनिक तैयारी की बात आती है उस राष्टर राजे में सैनिक तैयारी हो रही है नहीं हो रही है तो सैनिक त त्रच्टिक नोट करें, युद्ध थक्निक की उनके पास एक भूंग करने थैकनिक कैसे हैं युद्ध की तक्निक है यास Щक्षम है, नहीं है, तो निश्चित रूप में उशक्ति साझी होगा आगर राजनुतिक सक्ति सैनिक शक्ति के अधीन होगी तो भाई देश जादा विक्सित नहीं हो सकता- उसका विकास नहीं हो सकता- वहां हमेशा नहीं समय आरे इस notebook की संख्या और योगता आर्टा इसे बात इहां सैनिक्व द्यारी में यह सैनिक्ति की संक्या कितनी है संक्या के साथ-साथ उन सैनिकों में कितनी कुसलता योगता मनोबल सामर्त है यह बात भी माइले रखती है इसके बाद में सात्वां कत्तव आता है राश्टी सक्ति का विचारधारा आइडियोलोजी देखो बेटा विचारों का जो समुच्य होता है उसे विचारधारा कहते ह है आप ले सकते हिए से लोगतांतरिक शमाज़बाद आजिवाद-फाशिवाद-फाशिवद मार्क्स हैं उदारवाद है इसे के साथ में आदर्ष माद नारी दे sept had a day आप चुंके हम यह राजनतय की विचारधारा हैं नहीं पढ़ा रें राजन्तिक की विचार। विचारधारा किसी कहते हैं मतलब वास्ती कुरूप में विचारों का जो समुच्ची होता है उसी विचारधारा कहते हैं तो किसी भी देश की आप राश्टी सक्ति का विचलेशन करना चाहते हैं तो विचारधारा के आदार पर भारत की बात करते हैं तो भारत की जो विचार संग चीन से लिए और भारत ने दोनों का समनवे कर दिया है मतलब यहां एक प्रकार शे कहेंगे लोग तंतर मतलब सोतंतर्ता समाज अधे से बिठाए गया इसलिए भारत दीरी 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 विकास करता जा रहा है सोवित संग के विक्टन होने का मूल कारण यही है कि उसने सो वाजवाद के उपर बल दे रहा था लेकि लोगतंतर के उपर बल नहीं दिया वहां पर लोगों की सवतंतरता बिल्कुल भी बल नहीं दिया वहां पर लोगों की सवतंतरता बिल्कुल स्वाप्त कर देगी थी लोगों का दम घुटने लगा इसी ही कारण वास्तिक रूप में अब इसके लिए मैं लिखा है निया थॉक्त के रूप में विचारदारा एक राज्य की सक्ति के रूप में होती है वैसे भारत में लोक्तांतरिक समाजवाद को अपनाया गया है, रिशित रूप में यह हमारे लिए शक्ति का तत्व है, इटली और जर्वनिम नाजवाद और फासिवादी विचारधारों को अपनाया गया तो इसके पतन का कारण बना, इसी के बाद में दूसरी विश्वद् में तनातनी चल रही थी, इस तनातनी के प्रणाव स्वरूप ही शीद का जनम हुआ, मतलब जब विचारधारों में तनातनी हो जाते हैं, दो राष्ट राज्यों के विचारधारों अलग अलग होती है, तो ऐसी श्तति में उनमें शीद युद्ध की श्तति उत्पन हो जा कि योह राष्ट्राजे सक्ति साली कद्सक्याइन कारी और में होता है था राष्ट्रे सक्ति कि सारे तत्तवे सक्याम कर देटे हैं उसक्ता क्योंगे है अगर मस्पूत नेत्रतव है तो निश्वित रूप में वहरिट्रतण कहां सकता है कारण वाश्ट्रतम. यहाँ वि daha बाद्पी किसे रूप में तैज्यारे ओधर्पा समय रहे हैं। राश्ट्री ए शक्ति माने तफ्रोप में नेतरतौे आच्छा कुछल नेतरत में ताहुं की सक्ति होती है क्यूंकि निर्ण निर्माता होते है वह आंत्रिक रूप में भी मतलब देश के लिए आंत्रिक रूप में भी निरने लेते हैं और बहारी रूप में विदेश नितिक रूप में भी निरने लेते हैं तो आंत्रिक रूप में भी अच्छे निरने ले रहा नहीं और बहारी रूप में जो विदेश निति तैकी जा रह में देखा जाए तो सरकार की योगता तो इसमिए मूल बात देखने की कि जो सरकार है सरकार का प्रभाव साली संग्ठेल हें सरकार के दवरा जो भी विन लिया जा रहा है उसका आnt li रूब्ली बहारी रूब में तरीर राश्टर से उसको कितना सम्मान दे रहे दूसरे राष्ट राज़ी को पर उसका कितना प्रभाव है अब कितना प्रभाव है तो यह बात नेतलत कुंप परिव निर्भर करती है अगर लीडर्शिप मस्पूत है तो पीस निस्थित रुप में होगा ही होगा जैसा ही मैने नोट किया है सरगजा के न के नेकर नाज के आज के बात करते हैं तो आज हमारे देश में UdyIR के नेतरतों में सर्कार संचाली है तो आजा सकता है कि संप्रं तन सरग्रह की जी योगता है, मजपूत है, मजपूत होने के कराने कहा जा सकता है कि पूरी दुनिया में हमने दिखा दिया है कि भारत भी कोई राष्टर राज्य है, आज सभी राष्टर राज्य है भारत की विदेशनिती से प्रभावित हैं, यह बात पहुनते हैं, यहाँ पर किसी पार् में राजनिती के बारे में जैसा होता है वैसा ही बोलना चाहिए अपनी तरब से या मैं यह कहूंगा पूरा एक रों से ग्रिशित हो करके कुछ भी नहीं कहना चाहिए क्योंकि हम तो इनका निश्पक शुरुप में विसलेशन करते हैं नाथ्षित है उबस्टते का है थैरे राश्टी सट्य चरीतर तट्वमनोबल। यह बहुत महुत पुरुण है। किसी देश का राश्टी चरीतर क identifies हैं जैसे बहुद की बात करते हैं तो भारत का राश्टी चरीतर कहसा है। हमारे यहां पर सहन शिंता बहुत जादा है। में सब्सक्राइब कर देखेता है कि बहुत जद्धा परिसान ना कर देजा है तब तक हम वास्ति की रौप में किसी को प्राक्रषून करते भी नहीं है तो निश्टीत रूप में हमारा जो राष्टी चरीतर है वो शैनशील है अगर ब्रटेन की बात आती है तो ब्रटेन का राष्टी चरीतर की बात आती है तो वास्तवी की रूप में कानूनों का परंपराओं का इमानदारी से पालन करते हैं अगर सेंक्राइज अमेरिका की ब और कि सेना का और भी सोस्ट सम hall मनोबल कर राजने कि मौनिज़ाद मौनमौबल कैसा है? कि निस्चित रूप का बड़ा योगदान होता है और इसके बाद में ग्यार वहां अन्ती मेह वैटा कूटनीती डिप्लोमाशी राजने वास्तिक रूप में राष्ट्री सक्ति का 11 तता है कूटनीती बहुत महताव पूरन है कूटनीती के उपर हमें कहा सकते हैं कि यह सारे तत्व निर्भर करते हैं अगर किसी रेश की कूट कूट निती राष्टी सक्ति का मस्तिस्क है जो राष्टर के सारे सक्ति सिर्वेतों को इस प्रकार प्रभावित करती है कि उनमें अधिकान्स का प्रियोग हो सके कूट निती राष्टी सक्ति का मस्तिस्क है और इस आधार पर अन्ने सभी तत्तों का प्रियोग किया जा सकता है हाला कि यहां हानचे मारगेंथों जो बात कहिए वो हम कह सकते हैं कि इसमें 30-30 जादा है मतलब इतना भी नहीं है कि कूट निती एक निधारक तत्तों है लेकिन इतना जरूर है कि कूट निती एक महत्रपून तत्तों जरूर है इसके बादे बेटा जब यह 11 तत्तों आपकी समझे में आ जाते हैं तो मैं यहां पर एक बात और कहूंगा एक विदवाने कॉलम्ईस तथा वूल्फ कॉल्बिस तथा वूल्फ ने राष्ट्रिय शक्ति के तीन तत्व और बतलाई हैं किसे कॉलम्ईस तथा वूल्फ कORUMBIS तथा वूल्फ पहले है translate किसी राष्ठरर्य स्टेटर से प्रतिस्थथा है कितना है कि तो इसके ऊपर निर्भर करता है कि वह राष्ट गयाजे सक्टी साली है या नहीं दूसरा है वास्ट को पीछी करो थोड़ा दूसरा है जो विदेशी समर्थन तथा निर्भरता नोट कीजिए विदेशी समर्थन तथा निर्भरता अत्त वास्तिवी क्रूप में यहां पर एक राश्ट्राज दूसरे राश्ट्र राज्जे की कितनी साहता कर रहा है एक राश्ट्राज दूसरे राश्ट्र राज्जे को पर कितना निर्भर करता है इसके उपर भी उसकी जो है राश्ट्रिय शक्ति तथा, दूसरा है राश्ट्रिय सायोग तथा निर्भरता, ठीक है बेटा, और तीसरा है दूर घटनाई, आता किसी राश्ट्रा, राजिया, किसी देश के अंतरगत, अक्समात, कोई प्राकृतिक आपदा आजाती है, भूकंप आजाता है, बाढ़ आ जाती है, तो निश्च राश्टी सक्ति कमजूर पड़ेगी और किसी देश के अंतरगत मानने जएगा हम भार्त की बात करते हैं कि समय पर अच्छा मानसुन आ जाता है तो अच्छी खेती हो जाती है अच्छी खेती हो जाती तो क्योंकि हमारे यहां की जो अर्थ्विवस्ता किसी पर निर्भर करती कि अभाई क्यों राश्त राश्त रात शक्तिन्य सालीका हैना हो और नहीं तो फिर फिर और आ रहा हूँ कॉलममिस टता हूज रूम्पित राश्तिये ओघ्रम वू लेफाए और ये आ यहाएगा वू까요 आप राष्टी सक्ति के तत्तों का अच्छे से अध्यन कर सकते हैं आप इसके बाद में अन्त में हम यहां पर इसका निश्कर्ष निकालेंगे जो ग्यार है तत्तों मैंने आपको समझा है एक तो यह और कॉलमिस तत्तव गूल्प की तीन तत्तों मैंने आपको बता है उन सब का निश्कर्ष निकालेंगे क्या निश्कर्ष निकालेंगे निश्कर्ष यह कि अगर मानवी तत्तों का ज्यान देवेता अगर मानवी तत्तों का अच्छी तरह प्रियोग करें वेटा समझना है अगर मानवी तत्तों का अच्छी तरह प्रियोग करें तो अच्छी राष् यहां समझने की बात यह कि मानुए तत्तों के दुवारा गैरमानुए तत्तों का अच्छी तरह प्रियोग करें तो अच्छी राश्टटब्र से उपयोग प्रियोग किया जाता है तो निश्चित रूप में राष्टिये सक्ति आगे बढ़ सकती है, एक अच्छी राष्टिये सक्ति उपण हो सकती है, उस राष्टर राष्टिये सक्ति है वो बहुत आगे बढ़ सकती है, वह राष्टर राष्टिये सक्ति साली हो सकता है, का बसरते की मानवी तत्तों के द तत्तों का अच्छी तरह प्रियोग करें तो अच्छी राष्टी सक्ति उत्पन हो शक्ति है यह सभी राष्टर राज्जी के उपर निर्भर करता है शंक राष्टर संग के श्रादस्यों की जो संख्या है ओ एक सो तराणमें राष्टर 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 लागूंगे और कॉलमिस तता उल्फ ने जो तीन राष्टी शक्ति के तत्त वतलाएं ये भी एक सत्राण में राष्टराज्य उपर लागू होगे किसी भी राष्टराज्य की राष्टी शक्ति का आप अध्यन करना चाहते हैं विशलेशन करना चाहते हैं मुल्यां करना चा खाते हैं तो आपको इन सभी राष्टि सकति की तत्तों का विस्छिलेशन करें और उसके आधार पर आप निश्कर्श निकालई सकते हैं कि वे राष्ट्राइज किस तता उल्प के होगे प्रतिष्टा राश्ट्री ए सायोग का था निरभरता और दूर घटनाएं तीन होगे बैटा यह तो 11 है और 3 टोटल कितना होगे? 14 होगे तो ऐसे आप इन 14 बिन्दों के आदार पर भले आप इसनात को तो इस तरह के त्यारी कर रहे हों इसनात के त्यारी कर रहे हो B.E.M. में या फिर आप M.P.L. के त्यारी कर रहे हो या मैं कहूंगा UGC.NET के UPS से किसी की त्यारी कर रहे हो इससे बाहर कोई प्रशन बनने वाला नहीं है मुझे पूरा विश्वास से आप राश्टी शक्ति के 11 के 11 तत्तों को समझ गेंगे और team तत्तों जो columnist और rule के हैं यह भी आप अच्छे से समझ गेंगे यास बेटा ओके थैंक यू अरी माच्छ थैंक यू अरी माच्छ